आदरणीय Nirmal Khatri जी के कलम से। कलयुग में यदि आज प्रभु का अवतार होता तो शायद वो Social Media के सक्रिय वीरों को निम्न उपदेश देते। आपके आनंद के लिए एक के बाद एक बेहतरीन पोस्ट शेयर करने के बाद भी जब एक भी लाइक नहीं मिला, तब अर्जुन का हृदय विदीर्ण हो गया और एप्पल नाम के अपने मोबाइल को उसने नीचे रख दिया और खिन्न मन से सिर झुकाकर सोफे पर बैठकर अत्यंत दयनीय दृष्टि से शून्य में ताकते हुए भगवान श्री कृष्ण से बोला, हे केशव, हे अच्युत, इन लाइक्स और कमेंट्स की भीड़ में जब मैं अपनी पोस्ट को अकेला पाता हूं तब सोचता हूं कि, कि इन पोस्ट और लाइक्स से कुछ नहीं होता है। ये सब समय की बर्बादी के सिवा कुछ नहीं है। अब मैं आपका शिष्य हूं, आप कृपा करके मुझे Social Media का गूढ़ ज्ञान प्रदान करें। तब श्री कृष्ण जी ने अर्जुन के अज्ञान पर हंसते हुए यह वचन कहे, हे एप्पलधारी, तुम ज्ञान के भेष में अज्ञान की बातें करते हो, क्योंकि एक सच्चे फेसबुकिए और व्हाट्सएपिए को कोई फर्क नहीं पड़ता है चाहे उसे लाइक्स और कमेंट्स मिले या न मिले। तत्पश्चात भगवान ने Facebook और व्हाट्सएप के बाबत निम्न सत्य का ज्ञान उपदेश उसे दिया। हे पार्थ, जिन्हें तुम्हारे विचार अच्छे लगते हैं वो बिना पढ़े ही तुम्हारी पोस्ट लाइक करेंगे और जिन्हें नहीं करना होगा चाहे तुम जो भी लिख लो नहीं करेंगे। मुरलीधर कहते हैं, हे मोबाइल धारी, कुछ महारथी तुम्हारी पोस्ट पसंद तो करेंगे पर किन्हीं कारणवश ग्रुप में दर्शा नहीं पाएंगे। ऐसे जातक तुम्हारी अन्य किसी माध्यम से जरूर प्रशंसा करेंगे। देवकीनंदन सावधान करते हुए बोले, अनेक अस्थिर प्रवृत्ति के मानव जो तुम्हें पसंद नहीं करते वो किसी भी स्थिति में तुम्हारी किसी भी पोस्ट को लाइक नहीं करेंगे, चाहे पोस्ट उन्हें कितनी भी पसंद आई हो। चार। प्रभु बोले, परंतु पार्थ, तुम लाइक, शेयर और कमेंट के इस मोह चक्र से अपने को सर्वथा अलग रखना और सतत निष्काम भाव से लिखते रहना। आनंद से भरकर अपनी पोस्ट लिखते व शेयर करते रहो, इसी में तुम्हारा कल्याण है। पांच। गोविंद कहते हैं कि मैसेज लिखकर लाइक्स और कमेंट्स की कामना करना मनुष्य को दुख के एक ऐसे भंवर में डाल देता है जिससे बाहर निकल पाना सहज ही संभव नहीं होता है। तुम क्या लाए थे और क्या ले जाओगे? अतः हे पार्थ, निष्काम भाव से पोस्ट करते रहो। यही Social Media का सच्चा ज्ञान है जिसे तुम जानना चाहते थे और जिसे मैंने अभी तुम्हारे सामने प्रकट किया है।